आज हम आप लोगों के साथ ऐसी रेसिपी शेयर करने वाले हैं जो दावतों में अगर बनाया जाए तो खाना से लोग ज़्यादा स्टार्टर खा लेते हैं तो ये तना ज़्यादा टेस्टी वन कर तयार होता है फ्रेंट्स आप लोगी से जरूर ट्राइ कीजिए अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेर, सब्स्राइब जरूर कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं से पहले हमने यहाँ पर 200 ग्राम चिकन ले लिया है, यह बोनलेस चिकन है और छोटे छोटे टुकडे में हमने इसे काट लिया है इसमें एक छोटी चमच अदरक लहसन का पेस्ट हमने आट कर दिया है आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच जीरा पॉडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च, चिगेन का कलर अच्छा देखे, इसके लिए हमने एक छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्च आट किया है, आधी छोटी चम्मच ग्रमसाला पॉडर, एक छोटी चम्मच डाल दें नहीं तो बारिक भी काट कर डाल सकते हैं और नमक पसंद के मुताबिक अब इसमें एक बड़ा चमच गाड़ा दही आइट कर रहे हैं आप चाहें तो इसकी जगा पर आप नीमू भी आइट कर सकते हैं चिकन का कलर और भी ज्याद अच्छा दिखे इसके लिए एक चोथाई चोटी चमच रेट औरेंज कलर हमने एट किया है और दो बड़ा चमच अरारोट का पॉडर हमने एट किया है आप चाहें तो कॉर्ण फ्लोर का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसे बनाना बहुत जादा आसान है और यह बहुत चमच हमने नमक एट कर दिया है दो बड़ा चमच अरारोट का पॉडर डाल कर अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसका इस्तमाल हम कहां पर करेंगे यह आपको आगे बताएंगे तो इसे मिक्स कर ले रहा है मिक्स करने के बाद इसे आप साइड में रख दीजे अब यहां पर हम ग्रेटर में भी ग्रेट कर सकते हैं लेकिन मेरी नाइफ की धार बहुत तेज है इसलिए हम नाइफ से काट रहे हैं इसी तरीके से आलू को स्लाइस में काट लेना है तो आप देख सकते हैं कि यह कितना मोटा है बहुत जादा इसे मोटा नहीं रखना है सभी आलू के स्ल पालने के बाद आलू बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है तो अभी आप देख सकते हैं कि ये फोल्ड नहीं हो रहा है मगर कुछ मिनट के बाद यानि दो मिनट के बाद ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है दो मिनट हो चुका है तो अब हम आपको देखा रहे हैं ये देखे कितना जादा सॉफ्ट हो गया है इसलिए ये नमक वाला पानी को तयार किया जाता है ताके आलू बहुत आसानी से मुड़ सके तो चलिए ये हो गया है तो अब हम चिकन देख लेते हैं तो यहाँ पर चिकन भी रेडी हो चुका है अब इसमें से एक आलू का स्लाइस को निकालेंगे तो देखिए यहाँ पर दूसरा स्लाइस भी हमने निकाल कर और इसमें चिकन सेट कर रहे हैं और इसे भी उसी तरीके से तूथपिक की मदद से सेट कर लेंगे तो ये देखिए अब बाकी जितने बचे हुए आलू और चिकन हैं सभी को इसी तरीके से तूथपिक की मदद स सेट करने के बाद तयार कर लेना है आप देख सकते हैं कि चिकन बटर फलाई हमारा तयार हो चुका है तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं तो यहां पर तेल गरम करने के लिए हमने पहले से रख दिया था फ्लेम हमने यहां पर मेडियम रखा है पहले हमने हाई रखा अब इसे उलट प्लट कर लेना है आलू बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है तो अब हम इसे प्लट कर चिकेन जो हमारा उपर साइड है वह फ्राई हो जाए इसके लिए हम जितने भी आलू है सभी को प्लट लेंगे हाँ नमक के बारे में आपको तो हमने बता दिया कि नमक सॉफ्ट करता है आलू को मगर ये कॉर्ण फ्लोर हमने इसलिए मिलाया था कि आलू जो है वो बहुत जादा क्रिस्पी तयार होता है आप देख सकते हैं कि इसके उपर कितना प्यारा कलर आ गया है इसे लाइट गोल्ड है तो इसे निकाल लेते हैं बागी बचे हुए जितने बटर फ्राई हैं सभी को हम उसी तरीके से फ्राई कर लेंगे अगर घर में शाम में दावत है तो आप इसे तयार करके सुबा में रख दीजिए और इसे फ्राई जो करना है उसे हाफ फ्राई करना है जब गेस्ट करके आप महमानों के सामने सर्फ कर सकते हैं यह बहुत ज़्यादा टेस्टी और मजज़ेदार बनकर तैयार होता है आप लोग इसे जरूर ट्राई कीजीएगा आप देख सकते हैं इसे भी उलट प्लट कर हमने फ्राई कर लिया है और इसके उपर बहुत प्यारा कलर आगय चिकन बटरफलाई बनकर रेड़ी हो चुका है थांक्स पूर वाचिंग फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ अभी के लिए लेती हूं जाज़त अल्ला हाफीज